Hello students and welcome to maths class. आज की क्लास में हम लाइक और Unlike Fractions के बारे में जानेंगे और डिफरेंट denominators वाले फ्रैक्शंस का Addition और subtraction करना सीखेंगे। स्टूडेंट्स, आप अपनी स्क्रीन पर एक फिगर देख रहे हैं जिसमें कुल 15 पार्ट्स हैं। इसके पार्ट्स को अलग-अलग कलर से कलर किया गया है। आइए इसके रेड पार्ट का फ्रैक्शन देखते हैं। तो ये थ्री अपॉन फिफ्टीन है, थ्री पार्ट्स रेड हैं और टोटल पार्ट फिफ्टीन है। वाइट पार्ट का फ्रैक्शन देखें तो ये सेवन अपॉन फिफ्टीन है और येलो पार्ट का फ्रैक्शन देखें तो ये फाइव अपॉन फिफ्टीन है।
ये तीनों फ्रैक्शंस एक ही फिगर के डिफरेंट पार्ट के फ्रैक्शंस हैं। इन तीनों फ्रैक्शंस का डिनोमिनेटर सेम है, तीनों में डिनोमिनेटर 15 है।
ऐसे सभी फ्रैक्शंस जिनका डिनोमिनेटर सेम होता है वो लाइक फ्रैक्शंस कहलाते हैं। तो जब हम लाइक फ्रैक्शंस की बात कर रहे हैं तो हमेशा हम दो या दो से अधिक फ्रैक्शंस की बात कर रहे हैं। अभी स्क्रीन पे आप तीन फिगर्स देख रहे हैं। हर एक फिगर में नंबर ऑफ पार्ट अलग है, तो नंबर ऑफ पार्ट अलग होने से हर एक फिगर का डिनोमिनेटर अलग हो गया। पहले वाले फिगर में डिनोमिनेटर सेवन है क्योंकि टोटल सेवन पार्ट्स हैं। दूसरे फिगर में डिनोमिनेटर फाइव है क्योंकि टोटल फाइव पार्ट्स हैं, और तीसरे फिगर में डिनोमिनेटर सिक्स है क्योंकि टोटल सिक्स पार्ट्स हैं। और यहाँ जो तीन फ्रैक्शंस दिए हैं ये हमें इन फिगर्स के वाइट पार्ट का फ्रैक्शन बता रहे हैं। तो इन तीनों ही फ्रैक्शन में denominators डिफरेंट हैं। ऐसे सभी फ्रैक्शंस जिसमें denominators डिफरेंट होते हैं वो Unlike Fractions कहलाते हैं।
अब हम डिफरेंट denominators वाले फ्रैक्शंस का यानी Unlike Fractions का Addition करना सीखेंगे।
यहाँ स्क्रीन पे हम एक फ्रैक्शन के Addition का सम देख रहे हैं जिसको सॉल्व करने के लिए हम दोनों denominators यानी 12 और 9 का L.C.M. निकालेंगे जो कि 36 आ जाएगा। उसके बाद 36 को हम पहले डिनोमिनेटर यानी 12 से डिवाइड करेंगे और जो रिज़ल्ट आएगा उसको न्यूमरेटर यानी कि 7 से मल्टीप्लाई करेंगे। ऐसा करने पे हमें 21 मिलेगा जो हम सही जगह पर लिख देंगे। अब हम 36 को दूसरे डिनोमिनेटर 9 से डिवाइड करेंगे। नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स होता है तो इससे हमें 4 मिल जाएगा। अब हम 4 को न्यूमरेटर 8 से मल्टीप्लाई करेंगे जिससे हमें 32 मिलेगा, उसको हम सही जगह पर लिख देंगे।
अब हमारे रिज़ल्ट का डिनोमिनेटर तो 36 ही रहेगा और न्यूमरेटर के लिए हम 21 और 32 को ऐड करेंगे जिससे हमें 53 मिल जाएगा। 53 अपॉन 36 एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है क्योंकि इसका न्यूमरेटर बड़ा है और डिनोमिनेटर छोटा है। तो हम 53 को 36 से डिवाइड करके इस इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को एक मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे। यहाँ पर दो मिक्स्ड फ्रैक्शन के Addition का सम है तो मिक्स्ड फ्रैक्शन को पहले हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे। अब हम 16 और 12 दोनों denominators का L.C.M निकाल लेंगे जो कि 48 आ जाएगा। 48 को जब हम पहले डिनोमिनेटर 16 से डिवाइड करेंगे तो हमें 3 मिलेगा, जिसे हम न्यूमरेटर 33 से मल्टीप्लाई कर देंगे, जिससे हमें 99 मिल जाएगा। फिर हम 48 को दूसरे डिनोमिनेटर 12 से डिवाइड करेंगे, जिससे हमें 4 मिलेगा, और अब इस 4 को हम न्यूमरेटर 17 से मल्टीप्लाई कर देंगे, जिससे हमें 68 मिल जाएगा। अब इस एक्सप्रेशन को जब हम सॉल्व करेंगे तो डिनोमिनेटर तो 48 ही रहेगा और न्यूमरेटर के लिए हम 99 और 68 को ऐड कर देंगे, जिससे 167 मिल जाएगा। 167 अपॉन 48 एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, तो इसको Division के थ्रू हम एक मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे। अब हम डिफरेंट denominators वाले फ्रैक्शन का या Unlike Fractions का subtraction करना सीखेंगे। यहाँ पर हम एक subtraction का सम देख रहे हैं जिसका एक पार्ट होल नंबर है और दूसरा पार्ट एक मिक्स फ्रैक्शन है। तो मिक्स फ्रैक्शन को हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज कर लेंगे और होल नंबर वाले पार्ट को हम टेन अपॉन वन के फ्रैक्शन के रूप में भी लिख सकते हैं। यहाँ पर दोनों denominators का L.C.M 15 आ जाएगा। इस L.C.M को जब हम पहले डिनोमिनेटर वन से डिवाइड करेंगे तो 15 आंसर आएगा, जिसको न्यूमरेटर 10 से मल्टीप्लाई करने पर 150 मिल जाएगा। अब दूसरे डिनोमिनेटर 15 को जब हम 15 से डिवाइड करेंगे तो 1 आएगा और 1 को 62 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 62 ही आंसर आ जाएगा। अब आंसर में डिनोमिनेटर तो हमारा 15 ही रहेगा, न्यूमरेटर के लिए हमें 150 में से 62 को माइनस करना होगा। माइनस करने पे हमें 88 अपॉन फिफ्टीन आंसर मिल जाएगा। 88 अपॉन फिफ्टीन एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, तो 88 को 15 से डिवाइड करके हम इसको एक मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे। आशा करती हूँ कि आपको डिफरेंट denominators के फ्रैक्शंस का या Unlike Fractions का Addition और subtraction समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैथ्स के दूसरे वीडियोस देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक्स को टच करें। Thank you.